हेलो फ्रेंट्स वेल्कम बैक मैं हूँ अविना स्वराज मैं आपके लेका आया हूँ तब कम्प्लीट कार केर किट जो कि आपके पास होने चाहिए तो इस वीडियो में हम दो पॉइंट कवर करेंगे कि एक वो पोटेट कौन-कौन से है जो आपको खरीदने चाहिए और दू को बिए प्रेंग का अँदी निदा सिनक निकालते हैं तो सबसे पहले मुंट में एकसा सबसले करने के लिए चाहिए नार्मली हमारे घर में होता है वह शित है यह वैक्युम जिनर नर्मली हमारे घर में ही अगर आपके पास वेक्यूम क्लीनर नहीं है तो और सोच रहे हैं कि आप इस पेसली कार के लिए चोटा कॉम्पेक्ट वेक्यूम क्लीनर आता है वह खर देंगे तो मैं आपको स्रेश्च करूंगा कि उसे बिल्कुल ना खर दे क्योंकि वह पहला बात इतना पाउरफुल नही के दिखाते हैं लेकिन असल में वह जो कार के जो आपको धूल मिट्टी जो होती हो इसके लिए एक डेडिकेटेड वीडियो मैंने वेक्यूम क्लीनर से आपके गाड़ी को कैसे क्लीन करना मैंने बनाया है जिसका लिंक उपर दिया हुआ है और उसका डिस्क्रिप्शन बॉ पैन जो होता है उसे यूज़ करके आप फ्लोर को कर सकते हैं लेकिन उसमें होता क्या है वह एक बहुत ही टाइम टेकिंग प्रोसेस है और उसका रिजल्ट भी 100% नहीं आता है तो यह हो गई फ्लोरिंग की बाद सेकेंड जो स्टेफ है जो हम लोग करते हैं वह कार को सैंप जो 3M के द्वारा अबलेबल मार्केट में इसका भी एक सेपरेट वीडियो मैंने बनाया है जिसका लिंक उपर दे देता हूं और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मैं दे दूंगा और इसे कैसे यूज़ करना है और साथ ही इसका प्राइस क्या इसका सारा आउटसाइड बॉड़ी की तो उसके लिए जो वैक्स पॉलिस मैं यूज़ करता हूं वो है यह 3M का यह 3M का क्रीम वैक्स पॉलिस है 3M के और भी बहुत सारे पॉलिसेस आते हैं लेकिन मैं इसी को रेकॉमेंड करता हूं इसका भी एक सेपरेट वीडियो बनाया हुआ है जिसका लिंक में उपराई बटन में प्लस डिस्क्रिप्शन बॉक्स में में दे दो को इसके प्राइस एवरीटिंग और इसे कैसे यूज़ करना है वह सारा चीज दिया गया है तो एक बार जब आपकी आउटसाइड बॉड़ी की पॉलिस हो जाती है तो उसके बाद क्या यहां पर बहुत सारे लोग बोलते हैं कि इसके बाद और भी कुछ साइन करने जरूते हैं लेकिन कार की जो इंटियर होती है डैस बोर होता है प्लस कार के आउटसाइड में जो प्लास्टिक ब्लैक मैट जैसे यह जो पोर्शन है अंदर की और बाहर की डैस बोड दरवाज क्या है इसका एक्सेप्रेट वीडियो बनाया हुआ जिसका लिंक में उपर आई बटन में और डिस्कुप्शन बॉक्स में भी मैं दे दूंगा तो यह हो गई अब जो लास्ट प्रोड़क्ट है जो की नॉर्मली 90 परसेंट लोग इग्नोर करते हैं वह है टार साइनर यह जरूत क्या है तो इसकी जरूत में इस बस एक ही बात से आपको समझाओंगा कि अगर आप समझिए पूरी तरह से तयार होके सूट पैन के अच्छा सा रेडी हो जाते हैं लेकिन जो आपने सू पैने जूते पैने उसे आपने पालिस नहीं किया तो वह कैसा आपको देगा बस आपके गाड़ी के साथ यह अगर आपने गाड़ी को पूरी अच्छा से क्लीन किया है उसे वैक्स करके उसे चमकाया है सब कुछ है लेकिन टायर जो है वह धोने के बाद भी उसमें साइन नहीं आता है तो उसको साइन के लिए आपको यह 3M का टायर ड्रेसर यूज करन ही है तब ही वह कंप्लीट क्लीन लूक आपको कारवे मिलेगा इसका बीक सेप्रेट वीडियो मैंने बनाया है जिसका लिक में उपर आई बटन पर प्लस डेसर बोक्स मैं आपको दे दूंगा तो यह रहे वह चार प्रोडक्ट और इन सब के साथ जो आपको एक कॉमनली जो चीज चाहिए वह तो आपको भी पता है वह है मैक्रो फाइवर क्लॉट तो यहां पर आप एक चीज यह पूछ सकते हैं कि 3M के ही प्रोडक्ट मैं क्यों यूज करता हूं तो इसका दो में रीजिन है पहला तो मेरा जो परसनल एक्स्पियेंस रहा है मैंने 3M के पहले भी ब दूसरा चीज जो है आप किसी भी कार मैनुफैक्ट्टर के सर्वी सेंटर में जाए चाहिए वह यूंडाई हो मारूति हो जो भी हो मैक्सिमम सर्वी सेंटर जो अपने सर्वी सेंटर में जो प्रोडक्ट यूज करते हैं वह 3M का ही होता है तो दोस्तों यह था कंप्लीट क कार केर किट जो आप बोल सकते हैं जो आपको जरूर से होना चाहिए यह जो प्रोड़क्ट बेर मिनियों प्रोड़क्ट है जो आपके कार के के लिए आपको खरीदना चाहिए आप चाहिए तो 3M का खरीच सकते हैं या पर कोई दूसरा ब्रांड का भी खरीच सकते हैं इसक कीजे हैं जो आपको रखनी चाहिए उसका मैंने एक सेपरेट वीडियो बनाया है उसका लिंक मैं आई बटन में दे दूंगा फिलाल इस वीडियो में इतना है वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद